Delhi के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने गुरुवार 15 मार्च को Shiromani Akali Dal के नेता Bikram Singh Majithia से अपने एक आरोप को लेकर माफी मांगी थी। उन्होंने आरोप लगाया था कि बिक्रम नशीले पदार्थ का व्यापार करने वालों में शामिल हैं, जिसके बाद 16 मार्च को Punjab के Sangrur से सांसद Bhagwant Mann ने Aam Aadmi party के पद से इस्तीफा दे दिया। असल में Kejriwal के माफी मांगने के बाद मजीठिया ने उनके खिलाफ दायर किए गए अपने मामले को वापस लेने का फैसला लिया था। Kejriwal के माफी मांगने पर मजीठिया ने कहा कि उन्हें खुशी है कि सत्य की जीत हुई और Kejriwal को उनकी गलती का एहसास हुआ। वहीं दूसरी ओर Kejriwal के माफी मांगने को लेकर Aam Aadmi party की Punjab इकाई के नेताओं ने गुस्सा जाहिर किया। उन्होंने Kejriwal के इस कदम को निराश करने वाला बताया। हालांकि Delhi में बैठे Aam Aadmi party के नेताओं का कहना है कि यह कदम अदालती मामले को देखते हुए उठाया गया, जहां Kejriwal खुद को फंसता देख रहे थे। पार्टी नेताओं ने इशारा किया कि यह मामला भी वहीं मोड़ ले सकता था जो वित्त मंत्री अरुण जेटली द्वारा दाखिल मानहानि के मामले ने ले लिया था। NMF news की रिपोर्ट।